दोस्तों, स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में। दोस्तों, चलिए बिहार के तमाम पंद्रह बड़ी खबरों के बारे में इस वीडियो में जानते हैं। तो फटाफट से आप सभी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि आप बिहार के किस जिले में रहते हैं। साथ ही अपनी तरफ से आप इस वीडियो को एक प्यारा लाइक जरूर कर दें। साथ ही आपके मन में अगर कोई भी सवाल हो तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर पूछें। आज की सबसे पहली खबर, बीपीएससी पीटी के अभ्यर्थियों के लिए जरूरी खबर। परीक्षार्थियों की संख्या 6 लाख से अधिक, इसीलिए कटअप 105 से ज्यादा जाने की उम्मीद। जी हां, बीपीएससी पीटी की परीक्षा 8 मई को होगी। परीक्षार्थी 25 अप्रैल से एडमिट कार्ड आयोग की वेबसाइट से डाउनलोड कर सकते हैं। आपको बता दें कि इस बार 6 लाख से ज्यादा अभ्यर्थी हैं। चौथी बार परीक्षा की तिथि बढ़ानी पड़ी है। सीटों की संख्या भी बढ़कर 802 तक पहुंच गई है। इस बार कटअप 105 से अधिक जाने की उम्मीद है, इसलिए जो समझदार अभ्यर्थी है उन्होंने रिवीजन करना शुरू कर दिया है। यह अपनी तैयारी को फाइनल टच देने का समय है। साथ ही आपको बता दें कि कोरोना की वजह से पीटी परीक्षा में देर हुई है। देर का बड़ा कारण अभ्यर्थियों की बड़ी संख्या भी है। आयोग के परीक्षा नियंत्रक अमरेंद्र कुमार ने कहा कि राज्य के सभी अड़तीस जिलों में परीक्षा के सेंटर बनाया जा रहा है। आठ मई को परीक्षा एक पाली में होगी और इसका समय 12 बजे मध्याह्न से लेकर 2 बजे अपराह्न तक होगा। राज्य भर में एक हजार तिरासी परीक्षा केंद्र बनाए जा रहे हैं। अगली बड़ी खबर, एनटीपीसी में भर्ती के लिए रेलवे ने सीबीटी टू के लिए जारी किया नोटिस। जी हां, रेलवे ने मंगलवार को एनटीपीसी स्नातक और अवर स्नातक पदों पर भर्ती के लिए दूसरे चरण की कंप्यूटर आधारित परीक्षा के लिए एक नोटिस जारी किया है, जिसका बिहार और उत्तर प्रदेश में उम्मीदवारों ने विरोध शुरू कर दिया है। सीबीटी वन में वेतन स्तर चार और छह के लिए चयनित उम्मीदवारों की सीबीटी टू इस साल नौ और दस मई को होने वाली है, जो मौजूदा परिस्थितियों के अधीन है। वहीं वेतन स्तर दो, तीन और पाँच के लिए परीक्षा कार्यक्रम की घोषणा बाद में की जाएगी। गैर तकनीकी लोक प्रेरित श्रेणी यानी कि एनटीपीसी के पदों पर भर्ती की प्रक्रिया में अनियमितताओं को आरोप लगाने वाले उम्मीदवारों के विरोध को देखते हुए रेलवे ने उम्मीदवारों को भर्ती प्रक्रिया पर नवीनतम अपडेट के लिए केवल रेलवे रिक्रूटमेंट बोर्ड की आधिकारिक वेबसाइट को देखने की सलाह दी है। रेलवे ने कहा कि कृपया अनाधिकृत स्रोतों से गुमराह न हो, उन दलालों से सावधान रहे जो अवैध विचार पर नौकरियों के लिए नियुक्ति के फर्जीवादी के साथ उम्मीदवारों को गुमराह करने की कोशिश करते हैं। आरआरबी चयन कंप्यूटर आधारित टेस्ट में होते हैं और भर्ती केवल उम्मीदवारों की योग्यता के आधार पर ही होती है। बड़ी खबर, बोचाहा में वोटरों ने दिखाया उत्साह, 60 प्रतिशत मतदान, 2020 की तुलना में पाँच दशमलव उन्नीस प्रतिशत कम हुई वोटिंग।
जिंग
बोचाहा उपचुनाव में मंगलवार को 60 प्रतिशत वोटरों ने अपने मताधिकार का इस्तेमाल कर तेरह उम्मीदवारों का भाग्य ईवीएम में बंद कर दिया। काउंटिंग 16 अप्रैल को आरडीएस कॉलेज में होगी।
टी।
पिछले विधानसभा चुनाव की तुलना में इस बार करीब पाँच प्रतिशत कम मतदान हुआ है।
अगली बड़ी खबर, सहरसा से शुरू होगी वंदे भारत एक्सप्रेस, दिल्ली का सफर करना हो जाएगा आसान। जहां बिहार से दिल्ली और मुंबई सफर करने वाले यात्रियों के लिए अच्छी खबर है।
जान
बताया जा रहा है कि पूर्व मध्य रेलवे ने 10 वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन चलाने का प्रस्ताव तैयार किया है। इनमें से एक सहरसा से बरौनी, समस्तीपुर, मुजफ्फरपुर होते हुए दिल्ली तक चलाए जाने की तैयारी है।
है। है।
हालांकि अभी तक इसकी आधिकारिक घोषणा नहीं की गई है। बताया जा रहा है कि बिहार से दिल्ली और मुंबई के लिए दो वंदे भारत एक्सप्रेस का परिचालन किया जाएगा। अगली बड़ी खबर, बीपीएससी ने जारी की सूचना, दो साल सेवा देने वाले स्नातक शिक्षकों को अनुभव प्रमाण पत्र की जरूरत नहीं। जहां प्राथमिक विद्यालय में प्रधान शिक्षकों के रिक्त पदों के लिए आवेदन करने वाले पंचायती राज संस्थानों और नगर निकाय संस्थानों से जुड़े ऐसे प्रशिक्षित मूल कोटि स्नातक शिक्षक जिनकी लगातार सेवा दो साल की हो चुकी है, उन्हें अलग से प्रमाण पत्र निर्गत करने की आवश्यकता नहीं होगी। इस संबंध में दिशा निर्देश सोमवार को प्राथमिक शिक्षा निदेशक रवि प्रकाश ने जारी किए हैं।
होगी।
दरअसल प्रधान शिक्षकों के रिक्त पदों के लिए आवेदन करने वाले अभ्यर्थियों ने अनुभव प्रमाण के विभिन्न माध्यमों के संदर्भ में विभाग से मार्गदर्शन मांगा था। इसी क्रम में आधिकारिक पत्र जारी किया गया है। उल्लेखनीय है कि प्रधान शिक्षक पद के लिए आठ वर्ष का अनुभव मांगा गया है। बड़ी खबर, पटना समेत ग्यारह जिलों में हीट वेव की चेतावनी, उमस और लू के थपेड़ों से बेहाल होंगे लोग। जहां मौसम के आंख मिचौने के बीच तापमान में उतार चढ़ाव लोगों के लिए भी पहले बना हुआ है। मंगलवार को राजधानी में सुबह नौ बजे तक बादल व हवा के ठंडे झोंके मौसम को सुहाना बना रहा, लेकिन दोपहर में तल्ख धूप से तापमान में वृद्धि हो गई। उधर मौसम विभाग ने गुरुवार को पटना सहित ग्यारह जिलों में हीट वेव की चेतावनी जारी की।
की है।
बुधवार को रोहतास, कैमूर, औरंगाबाद, गया, भोजपुर और बक्सर जिले में हीट वेव की स्थिति रहेगी, जबकि गुरुवार से राज्य के अन्य जिलों में भी तापमान में वृद्धि होगी। गुरुवार को राज्य के ग्यारह जिलों रोहतास, कैमूर, औरंगाबाद, गया, भोजपुर, बक्सर, पटना, नालंदा, शेखपुरा, अरवल और नवादा जिले में हीट वेव की रहने की संभावना है। वहीं मौसम में उतार चढ़ाव को मौसम में जलवायु परिवर्तन से भी जोड़कर देख रहे हैं। गर्मी में अधिक गर्मी के रिकॉर्ड भी इस सीजन में टूटने की संभावना है। अगली बड़ी खबर, पटना की सड़कों पर अगले माह दौड़ेगी 25 नई ऐसी सीएनजी बसें, कंपनी को दिया गया सप्लाई ऑर्डर। जी हाँ, पटना के सड़कों पर 25 नई सीएनजी बसें शहर के सड़कों पर दौड़ेगी।
डर।
इसके लिए टेंडर पूरा हो गया है और कंपनी को सप्लाई ऑर्डर भी दिया जा चुका है। दो कंपनी मिलकर इन बसों की आपूर्ति करेगी।
है।
अगले माह अंत तक बीएसआरटीसी की सिटी बसों के बेड़े में ये बसें शामिल हो जाएगी। शहर के सड़क पर दौड़ने वाली ये पहली ऐसी सीएनजी बसें होगी। वर्तमान में सत्तर सीएनजी बसें शहर के सड़कों पर दौड़ रही है। इनमें पचास नई है, जबकि बीस पुरानी डीजल बसों में सीएनजी किट लगाकर उन्हें सीएनजी में बदला गया है, लेकिन इनमें कोई भी एक एसी नहीं है। बड़ी खबर, बिहार के ग्यारह नए शहरों में खुलेंगे रजिस्ट्री कार्यालय, जमीन की खरीद बिक्री करना होगा और आसान। जी हाँ, बिहार में जल्द ही ग्यारह नए निबंधन कार्यालय खोले जाएंगे। इसमें सर्वाधिक तीन नए निबंधन कार्यालय पटना जिले में स्थापित होंगे। इसमें फतुहा, बिहटा और संपतचक शामिल है। इसके अलावा बक्सर के डुमराव, बेतिया के रामनगर और हाजीपुर के पातेपुर आदि में भी निबंधन कार्यालय खोले जाएंगे। इसके अलावा पांच अन्य कस्बों में भी निबंधन कार्यालय खोलेंगे, जिनके नाम पर जल्द ही अंतिम मुहर लग जाएगी।
निबंधन विभाग ने इस बाबत तैयारी पूरी कर ली है, जल्द ही अंतिम मुहर भी लग जाएगी। अगली बड़ी खबर, बीपीएससी ने हेड मास्टर के लिए आवेदन की तिथि बढ़ाई, 6421 पदों पर होनी है नियुक्ति। जी हाँ, बिहार लोक सेवा आयोग ने उच्च माध्यमिक विद्यालयों में प्रधान अध्यापक के लिए आवेदन की तारीख बढ़ा दी है। आयोग की ओर से जारी अधिसूचना के मुताबिक अभ्यर्थी अब ऑनलाइन आवेदन 21 अप्रैल तक कर सकते हैं। पहले इसके लिए 11 अप्रैल तक की तिथि निर्धारित की गई थी। इसी तरह आवेदन के बाद संपादित करने की तारीख में भी इजाफा कर दिया गया है। अभ्यर्थी अब 30 अप्रैल तक आवेदन को संपादित कर सकते हैं। पहले इसके लिए 18 अप्रैल तक का समय निर्धारित किया गया था। बड़ी खबर, सीएम नीतीश की सुरक्षा 16 दिन के भीतर फिर से हुई चूक, सिरफिरे युवक ने सभा में पटाखा फोड़ा। जी हां, मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जनसंवाद यात्रा के दौरान मंगलवार को सिलाव पहुंचे। गांधी हाई स्कूल के पास बनाए गए पंडाल में सभा की मुख्यमंत्री सभा स्थल पर पंडाल में घूम घूम कर लोगों से आवेदन ले रहे थे। इसी दौरान सीएम से मात्र पांच फीट की दूरी पर एक सिरफिरे युवक ने पटाखा जलाकर फेंका। हालांकि इससे जानमाल का कोई नुकसान नहीं हुआ। पुलिस का भी कहना है कि पटाखा फोड़ा गया है। यह दूसरी घटना है जब सीएम की सुरक्षा में एक चूक सामने आई है। इस घटना से 16 दिन पहले 27 मार्च को बख्तियारपुर में एक युवक ने सीएम पर हमले की कोशिश की थी। अगली बड़ी खबर, आरजेडी को लगा बड़ा झटका, जगदानंद सिंह के बेटे अजीत सिंह जेडीयू में हुए शामिल, कहा राजद समर्पित कार्यकर्ताओं की कब्रगाह। जी हां, जेडीयू राष्ट्रीय अध्यक्ष ललन सिंह ने कहा कि पता नहीं किस बात के लिए राजद प्रदेश अध्यक्ष जगदानंद सिंह वहां अपमान सह रहे हैं, पर अब हमें उम्मीद है कि जगदानंद सिंह के पुत्र अजीत सिंह के जदयू में शामिल हो जाने के बाद उनका स्वाभिमान जागेगा और वे भी अपने पुत्र का अनुसरण करेंगे। मंगलवार को अजीत सिंह के समर्थकों के साथ जदयू में शामिल होने के बाद श्री सिंह कार्यकर्ताओं को संबोधित कर रहे थे। प्रदेश कार्यालय में आयोजित मिलन समारोह में ललन सिंह ने अजीत सिंह को जदयू की सत्ता दिलाई। बड़ी खबर, अब पटना में वाहन चेकिंग के दौरान लोगों के व्यवहार पर रखी जा सकेगी नजर, ट्रैफिक पुलिस बॉडी कैमरे से हुई लैस। जी हां, अब पटना यातायात पुलिस किसी आम राहगीर के साथ मनमानी नहीं कर सकती है। साथ ही पुलिस पर झूठे आरोप लगाने वाले भी नहीं बच सकते हैं। ट्रैफिक पुलिस के कंधे पर बॉडी वार्न कैमरा लग गया है। फिलहाल यातायात पुलिस के छह सेक्टर प्रभारियों को यह कैमरा दिया गया है। डाक बंगला चौराहा, कोतवाली थाने के सामने सहित अन्य महत्वपूर्ण जगहों पर तैनात पुलिसकर्मियों को यह कैमरा उपलब्ध कराया गया है। इसे ऑन कर पुलिस कर्मी ड्यूटी कर रहे हैं। वाहन चेकिंग के दौरान अगर कोई भी पुलिस पर रिश्वत लेने या खराब व्यवहार से संबंधित आरोप लगाता है तो पुलिसकर्मी कंधे पर लगे बॉडी वॉर्न कैमरे में रिकॉर्ड वीडियो के जरिए सारी सच्चाई सामने आ जाएगी। इससे कोई पक्ष झूठा आरोप नहीं लगा सकेगा।
बड़ी खबर, बिहार के मेडिकल व इंजीनियरिंग कॉलेजों में लड़कियों के लिए तैंतीस फ़ीसदी सीटें आरक्षित, नए सत्र से होगा लागू। जी हाँ, बिहार के मेडिकल व इंजीनियरिंग कॉलेजों में तैंतीस प्रतिशत सीटें लड़कियों के लिए आरक्षित रहेगी। यह व्यवस्था 2022 से ही लागू होगी। स्टेट कोटे के तहत बिहार में एमबीबीएस की ग्यारह सौ इक्कीस सीटें हैं, इनमें से अब तैंतीस प्रतिशत सीटें लड़कियों के लिए आरक्षित रहेगा, यानी कि अब ग्यारह सौ इक्कीस सीटों में से करीब करीब तीन सौ तिहत्तर सीटें लड़कियों के लिए आरक्षित हो गई है। साथ ही नए सत्र दो हजार बाईस तेईस से बिहार के अड़तीस सरकारी इंजीनियरिंग कॉलेजों में भी 33 प्रतिशत लड़कियों के लिए सीटें आरक्षित रहेगी, लेकिन इंजीनियरिंग कॉलेजों में लड़कियों की संख्या काफी कम है। बिहार के इंजीनियरिंग कॉलेजों में पाँच से दस प्रतिशत सीटों पर लड़कियों का एडमिशन हुआ है। अगली बड़ी खबर, बिहार में शराब के साथ जब्त वाहनों की अब होगी ई नीलामी, वेबसाइट पर रहेगा गाड़ियों का पूरा ब्यौरा। जी हाँ, राज्य में मद्य निषेध अधिनियम के तहत जब्त होने वाले वाहनों की अब ई नीलामी यानी कि ऑनलाइन नीलामी होगी। मद्य निषेध उत्पाद एवं निबंधन विभाग ने पटना सदर में इसका ट्रायल किया जो सफल रहा। इस दौरान लक्ष्य से दोगुने से भी अधिक राजस्व नीलामी से प्राप्त हुआ है। इसके बाद सभी जिलों में इस प्रक्रिया को अपनाने का आदेश जारी कर दिया गया है। आपको बता दें कि विभाग ई नीलामी के लिए केंद्र सरकार से उपक्रम metal scrap trade corporation limited की सेवाएं ले रहा है। इस ऑनलाइन नीलामी में किसी भी जिले में जब्त वाहन की नीलामी में कोई भी व्यक्ति आसानी से भाग ले सकता है। उत्पाद आयोग के बी कार्तिक धनंजय ने बताया कि नीलामी की प्रक्रिया के लिए सबसे पहले जब्त वाहनों का विवरण एमएसटीसी की वेबसाइट पर डाला जाएगा। वेबसाइट के ई ऑक्शन सेक्शन में इसका विवरण देखा जा सकेगा। इसके बाद इन नीलामी में शामिल होने के इच्छुक लोग मोबाइल नंबर व ओटीपी डालकर अपना निबंधन करा सकते हैं। नीलामी में शामिल होने वाले व्यक्ति चाहे तो स्थल पर जाकर वाहन को देखकर संतुष्ट भी हो सकते हैं। नियत तिथि व समय पर इन नीलामी की प्रक्रिया की जाएगी। इसके लिए सभी निबंधित व्यक्तियों को पहले ही सूचना दे दी जाएगी। और अंत की बड़ी खबर, उत्तर मध्य रेलवे ने निकाली वैकेंसी, जल्दी कर अप्लाई। जूनियर टेक्निकल एसोसिएट सहित 20 पदों पर निकाली भर्ती, 18 अप्रैल तक कर सकते हैं ऑनलाइन आवेदन। जहां उत्तर मध्य रेलवे ने जूनियर टेक्निकल एसोसिएट पदों पर भर्ती के लिए एक नोटिफिकेशन जारी किया है। इन पदों के लिए ऑफिशियल वेबसाइट पर 18 अप्रैल 2022 तक या उससे पहले ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। इन पदों पर भर्ती के लिए आवेदन 8 अप्रैल से शुरू किए जा चुके हैं। उम्मीदवारों का चयन मेरिट के आधार पर किया जाएगा। सभी योग्य उम्मीदवार official website R R C Prayag dot O R G पर 18 अप्रैल 2022 तक ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। आज के लिए आपका सवाल बताया कि 2021 की तुलना में 2022 में गर्मी ज्यादा है कम, इसका जवाब आप हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताएं।